Hello Friends, Welcome to Computer Course आज हम जानेंगे Input Device and Output Device किसे कहते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं Input Device की तो Input Device वो होते हैं जिसमें से कुछ डाटा कम्प्यूटर में जाता है जैसे की कीबोर्ड जब हम कीबोर्ड पर कुछ भी टाइप करते हैं फिर वो डाटा कम्प्यूटर में जाता है और फिर हमें Output Monitor पर दिखाई देता है हम कीबोर्ड के ओपर कोई भी चीज टाइप करते हैं वो हमें monitor के ओपर डिस्पले होती है हमने कीबोर्ड पर type किया और कम्प्यूटर को बताया फिर computer ने process की तो जिस device से हमें computer को बताना होता है बाहर से वो चीज input device होती है जैसे की keyboard, mouse, scanner, microphone, joystick, camera, test tablet अब हम बात करते हैं output device की होती है जब भी आप computer पर कुछ काम करते हैं तो इसके लिए आप keyboard, mouse, monitor आदी चीजों का इस्तमाल करते हैं computer के अंदर कोई भी data एंटर करने के लिए आप जिन उपकरणों का इस्तमाल करते हो वो input device होती है जैसे की keyboard and mouse अगर आपको आपके computer पर दिये गए data को देखना हो या उसको computer से निकाल कर paper पर print out लेना हो तो आप जिन device का इस्तमाल करते हैं वो output device होती है जैसे की monitor and printer इस प्रकार output device वो hardware device होती है जिसे हम computer से data या कोई दूसरा output जैसे की voice लेने के लिए उपयोग करते हैं यदि आपने computer के उपर कुछ भी type किया है अगर आपको उसका print out बाहर निकालना है तो आपको उसके लिए output device की जरुवत पड़ेगी जैसे की printer जो output device होती हैं वो होती हैं हमारी speaker, printer, monitor, projector, headphone, light, LED, microphone, webcam ये सब चीजे जो होती हैं हमारी output device के अंतरगत आती हैं तो चलिए friends अब हम मिलते हैं next video में तब तक के लिए good bye